नमस्कार दोस्तों, mponline CSC business training की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के बारे में कि किस प्रकार से आप यहां पर एनएसपी के द्वारा यानी कि नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल के माध्यम से कैसे आप स्कॉलरशिप के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे ये जो स्कॉलरशिप पोर्टल है इसके माध्यम से आप आफ्टर ट्वेल्थ यानी कि यूजी और पीजी के लिए जो फॉर्म भर रहे हैं उन सभी के लिए, उन सभी स्टूडेंट के लिए आप स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ क्राइटेरिया होता है, जैसे कि आपका जो यूजी या पीजी है वो रेगुलर होना चाहिए, पहली बात। दूसरी चीज़, ट्वेल्थ में आपके मिनिमम 80% अगर हैं तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा जो आपका आय है, जो आपका एनुअल इनकम है, वो 8 लाख से अधिक नहीं होना चाहिए। तो ये जो क्राइटेरिया, अगर आप इस क्राइटेरिया के अंतर्गत आते हैं तो ही आप इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें, वरना आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है। और यहाँ पर जो वेरिफिकेशन होता है इस स्कॉलरशिप का, इस फॉर्म का, वो 3 लेवल पे होता है। सबसे पहले आपके इंस्टीट्यूट लेवल पर आपका वेरिफिकेशन होगा जो आपको करवाना पड़ेगा। उसके बाद इंस्टीट्यूट के बाद आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इसका वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद स्टेट लेवल पर इसका वेरिफिकेशन होता है। और ये तीनों वेरिफिकेशन होने के बाद ही स्कॉलरशिप आपके अकाउंट पर आती है। तो इसके लिए आपको फॉर्म कैसे अप्लाई करना है इसको अपन आज की वीडियो में हम देखेंगे। यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप का पोर्टल दिखाई दे रहा है, नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल, जिसके लिए आप टाइप कर सकते हैं scholarship dot G O V dot in. यदि आप इसे गूगल पे सर्च करना चाहें तो गूगल पर जाकर आप डायरेक्टली टाइप कर सकते हैं नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल। जैसे आप क्लिक करेंगे सबसे पहली लिंक आपको दिखाई दी जाएगी। यहाँ पर क्लिक करके आप इस पोर्टल को ओपन कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर हम देख सकते हैं यहाँ पर जो सेंट्रल स्कीम है, जो सेंट्रल स्कॉलरशिप के लिए भरना चाहते हैं, यहाँ पर डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर अभी 30/11/2021 तक इसकी फॉर्म जो है ओपन है। और इसके अलावा इंस्टीट्यूट लेवल पे वेरिफिकेशन की डेट जो है वो 15 दिसंबर 2021 तक आप करवा सकते हैं। अब इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए यदि आप न्यू हैं तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन में जाएंगे, और यदि आपने ऑलरेडी भरा हुआ है इस फॉर्म को और आप सेकेंड ईयर में हैं तो आपको रीन्यूअल करवाना पड़ेगा, जिसके लिए आप डायरेक्ट लॉगिन पे जाकर जो भी आपका सेशन है रीन्यूअल वाला, वो सेशन सेलेक्ट करके आप इससे रीन्यूअल का फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप नए हैं तो फ्रेश एप्लीकेशन के लिए न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं आपके सामने गाइडलाइन आ जाएगी जिसमें सारी डिटेल इस फॉर्म से रिलेटेड आपको दिखाई जाएगी। यहाँ पर आप इसे इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, हिंदी चाहें तो आप इसे ऊपर हिंदी के माध्यम से हिंदी करके भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे। अब यहाँ पर जो चेक लिखा है, चेक ऑप्शन को चेक करने के बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का एक फ्रेश रजिस्ट्रेशन का एकेडमिक ईयर 2021-22 का ये यहाँ पर विंडो आपके सामने ओपन हो गई है।
अब इसमें आपको क्या-क्या सिलेक्ट करना है, क्या-क्या भरना है, सबसे पहले इसको देख लेते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना जो स्टेट है वो डोमिसाइल यानी कि अपना स्टेट चुनना है। स्कॉलरशिप कैटेगरी आपको चुननी है, आपकी प्री मैट्रिक है या पोस्ट मैट्रिक है, हम यहाँ पर पोस्ट मैट्रिक चुनेंगे। स्टूडेंट का नाम आपको भरना है। स्कीम टाइप में आप स्कॉलरशिप स्कीम लिखेंगे। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर लिखना है। जेंडर भरना है आपको। जेंडर भरने के बाद mobile number, email ID, then bank का आईएफएससी कोड, और एक बार और यहाँ पर कंफर्म बैंक आईएफएससी कोड करना है, bank account number, confirm bank account number. Identification detail में आप अपना आधार या बैंक अकाउंट ले सकते हैं। जो भी आप लेते हैं वो आपको अपलोड करना पड़ता है इसके बाद, इसलिए जो भी आप यहाँ पर चुन रहे हैं उसकी इमेज आपको स्कैन करके अपने सिस्टम पे रखनी होगी। देन यहाँ पर जो कैप्चा दिया वो कैप्चा भर के एक रजिस्टर बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके पास एक ओटीपी आता है। ओटीपी के माध्यम से आपको ये जो फॉर्म रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है इसको आपको वेरीफाई करना होगा। तो ओटीपी के माध्यम से आप इसे वेरीफाई करते हैं। जैसे ही आप इसके रजिस्टर बटन पे क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर जो नंबर आपने यहाँ पर लिखा हुआ है उस नंबर पे एक ओटीपी आता है। तो चलिए जल्दी से इसे हम भर लेते हैं। कंप्लीट फॉर्म भरने के बाद यहाँ पर आपको रजिस्टर बटन पे क्लिक करना है। रजिस्टर बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से स्टूडेंट एप्लीकेशन आईडी जनरेट होकर आ जाएगी। इसे आप यहाँ पर सेव करके रख लें, कहीं पर आप नोटपैड में या किसी चीज़ में से आप चाहें तो कॉपी करके भी रख सकते हैं, या फिर आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लें ताकि ये आगे काम आए। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन आईडी आएगी, जिसमें आपको वही एप्लीकेशन आईडी इनपुट करनी है। देन आपका यहाँ पर जो पासवर्ड है, स्टार्टिंग का पासवर्ड, आपने जो डेट ऑफ बर्थ डाली थी वही डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर रखना है। देन कैप्चा फिल करके लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे। तो ये यहाँ पर हम कैप्चा जो है उसको फिल करते हैं। कैप्चा भरते समय याद रखिएगा थोड़ा सा कि ये जो स्मॉल और कैपिटल है उसको ध्यान दे के भरिएगा, क्योंकि ये कैप्चा जो है आपका आ, वो केस सेंसिटिव होता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपके पास एक ओटीपी आएगा, जो भी आपने मोबाइल नंबर लिंक किया है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो ये हमारे पास ओटीपी आ गया है। ओटीपी में कैरेक्टर आपके सामने आएंगे, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास आया है एच टी सिक्स वन एल। अब हम यहाँ पे कंफर्म ओटीपी करेंगे। ओके, ये भी जो है एल की जगह कैपिटल आई है, कंफर्म ओटीपी करेंगे, ये आ गया है। न्यू पासवर्ड में आ रहा है, तो न्यू पासवर्ड में हमको मिनिमम एट कैरेक्टर का पासवर्ड लेके चलना है, जिसमें आपको एक स्मॉल, एक कैपिटल, और इसके अलावा नंबर्स और स्पेशल कैरेक्टर, ये सारी चीज़ आपको रखनी होगी। देन सबमिट आप करेंगे, कैरेक्टर्स नॉट अलाउड। यहाँ नीचे आपको नियम मिल जाएंगे इसको भरने के कि किस प्रकार का आपका पासवर्ड होना चाहिए।
पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपके सामने ये जो फॉर्म है ओपन होके आ जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पर आपको जाना है एप्लीकेशन फॉर्म पे। एप्लीकेशन फॉर्म पे जाने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से डिटेल दिखने लगी है। देन आपको यहाँ पर कुछ डिटेल भरनी है, लाइक जनरल इन्फॉर्मेशन है जो आपको फिलअप करना होगा, एकेडमिक डिटेल आपको फिलअप करना होगा। यहाँ पर सबसे पहले आप रिलीजन भर लें, सिंगल गर्ल चाइल्ड तो इसे मैं नो कर देता हूँ। कम्युनिटी में आपका S C S T O B C जो भी है वो भरें। Then father name, mother name, annual family income आपको भरनी है और डे स्कॉलर हैं या हॉस्टलर हैं ये आपको भरना है। देन आता है आपका एकेडमिक डिटेल। तो एकेडमिक डिटेल पे जैसे ही क्लिक करेंगे, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर आपका जो स्टेट है वो चुनना है, देन आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वो चुनना है। गेट इंस्टीट्यूट लिस्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर सारे जो इंस्टीट्यूट हैं जिसके माध्यम से यहाँ पर आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है उनके नाम यहाँ पर दिखाई देने लगे हैं। इसमें से जो भी आपका कॉलेज है उस कॉलेज को आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। आपको वो कॉलेज को ऑप्शन को चेक करना है और सिलेक्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप करेंगे आपका नाम यहाँ पर जो इंस्टीट्यूट है उसका नाम यहाँ पर आ जाएगा। देन आप करेंगे यहाँ पर इसके आगे आप फिलअप करते चलेंगे। आपका जो मोड ऑफ स्टडी है वो क्या है, यहाँ पर डिस्टेंस में नहीं, आप रेगुलर फुल डालें। इसके बाद present class date, start date क्या है, प्रीवियस बोर्ड क्या था, आपने कहाँ से किया हुआ था, यूनिवर्सिटी नेम, प्रीवियस कोर्स आपने क्या किया था उसके बारे में आपको लिखना है, previous passing year, previous class, university first second rank holder, tenth का रोल नंबर, ट्वेल्थ की डिटेल, ये सारी चीज़ें आपकी फिलअप होगी। देन आपको आना है अदर डिटेल में, इज़ ऑर्फन, तो यहाँ पर हम करेंगे नो, गार्जियन का नेम क्या है आपका, मैरिटल स्टेटस क्या है, any of the parents not alive, तो उसमें आपको नॉट एप्लीकेबल लिखना है, या जो भी आपका है आपके हिसाब से सारी जानकारी आपको यहाँ फिल करनी है। फिल करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू बटन पे आपको क्लिक करना होगा। फॉर्म सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का उसका डिटेल आएगा जिसे आप प्रिंट करके रख सकते हैं। और प्रिंट करने के बाद ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपको डॉक्यूमेंट्स के साथ कॉलेज में जाके इसे वेरीफाई कराना होगा। इसके बाद चेक और स्टेटस एक ऑप्शन आता है, उसमें जाकर आप चेक कर सकते हैं आपकी एप्लीकेशन जो है वो अभी किस लेवल पर वेरिफिकेशन के लिए लगी हुई है। तो इस प्रकार से आप नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल का फॉर्म कंप्लीट भर सकते हैं।